हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल माना आपका Dream World में फिर स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम Word के अंदर एक नया टॉपिक लेके आए हैं, वो है हमारा Table. Table होता क्या है, इसको किस तरह बनाया जाता है, कौन-कौन से ऑप्शंस को यूज़ किया जाता है, इसको इरेज कैसे करते हैं, ये सब हम इसके अंदर देखेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक हमारे अभी आगे और भी आने बाकी हैं। videos को पूरा और एंड तक देखें, क्योंकि एंड तक आप देखते हैं तो उसमें videos के बारे में आपको बहुत अच्छी जानकारी मिल सकती है। तो प्लीज़ बने रहे मेरे चैनल के साथ और देखते रहे मेरे चैनल को। और अगर आप नए सब्सक्राइबर्स हैं, अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करके शो ऑल कीजिए। देन अगर video अच्छी लगे तो प्लीज़ Like एंड शेयर ये भी जरूर कीजिए। सो फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं Table. Word के अंदर Table कैसे बनाई जाती है, उसको किस तरह से बनाया जाता है, कौन-कौन से ऑप्शन यूज़ किए जाते हैं, तो ये सब इसके अंदर हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Row क्या होती है और कॉलम्स क्या होते हैं। Row जो होती है वो होती है हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन, जो हमारी लेटी हुई लाइन होती है उसको हम Row बोलते हैं, और जो वर्टिकल में होती है मीन्स जो खड़ी लाइन होती है उसको हम बोलते हैं column. तो Row एंड column बनाने के बाद आपका कॉम्बिनेशन बनने के बाद हमारा Table कंप्लीट होता है। अब ये बनाते कैसे हैं और इसका किस काम में आता है? कोई भी आपको राइटिंग पैटर्न्स को डिवाइड किया जाता है जब किसी दो में, तब हम Table का यूज़ करते हैं। या आपको कोई फॉर्मेट बनाना है जो Table के अंदर इंसर्ट करना है तो Table का यूज़ किया जाता है। Table दो तरह से बनाए जा सकते हैं, एक insert Table, एक draw Table. Draw Table means होता है जो आप खुद बना सकते हैं, कितने Row एंड column चाहिए वो खुद बना सकते हैं। insert Table में ऑटोमेटिकली आप डिफाइन कर दीजिए कि मुझे 5 column चाहिए, 2 column चाहिए, तो जो भी आपको चाहिए उस पर डिफाइन करने के बाद आप बना सकते हैं। कैसे बनाते हैं ये अब हम देखते हैं। देखिए मैंने Word ओपन कर लिया है। सबसे पहले आप इस पर जाएंगे ऊपर इंसर्ट में, यहाँ पे देखिए मेन्यू बार में इंसर्ट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे है हमारा Table, फोर्थ ऑप्शन है हमारा Table, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे कुछ बाय डिफॉल्ट है जो अपने आप बन सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो लाइन दिखा रहा है ये है Row, जो आप मैंने आपको बताया हॉरिजॉन्टल लाइन जो होती है वो Row होती है, वर्टिकल हमारा कॉलम्स होते हैं। तो जितने आपको यहाँ डिफाइन करने, देखिए यहाँ पे दिखा रहा है, जितने आप बनाना चाहते हैं उतने बना सकते हैं। तो आप ये बाय डिफॉल्ट है, यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद हमारा ये बन जाएगा। तो ये तो हमारा हो गया बाय डिफॉल्ट जो इसके अंदर ऑप्शन दिया गया है। लेकिन हमें अपना बनाना है या insert Table के थ्रू बनाना है, जो हम बाय डिफॉल्ट हम जो देना चाहते हैं, इतने हमें चाहिए उतना बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए इंसर्ट पे जाएंगे, Table पे जाएंगे, हमारा यहाँ पे insert Table. देखिए ऐसे ऑप्शन को अपने हमने ओपन किया तो यहाँ पे इसने पूछ लिया कि कितने आपको कॉलम्स हैं, कितने Row चाहिए। आप ये ऑप्शन देख रहे हैं नंबर्स ऑफ column, तो आपको जितने नंबर ऑफ column चाहिए तो आप यहाँ बढ़ा सकते हैं या लिख सकते हैं अपने आप बाय डिफॉल्ट। मैंने चाहिए मुझे 3 कॉलम चाहिए एंड 4 Row चाहिए, तो 4 Row मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया, देन ओके।
तो देखिए ऑटोमेटिकली आप थ्री कॉलम्स हमारी बन गए हैं और फोर रॉज हमारी बन के आगे सामने आ गई हैं। तो कुछ इस तरह से बना सकते हैं। एक तरीका और है जिसको हम कहते हैं ड्रॉ Table. वो कैसे बनाते हैं? इंसर्ट में जाएँगे, Table पे जाएँगे, ड्रॉ Table, एक पेंसिल आपके ओपन हो जाएँगी। आपको जितना पहले एक बॉक्स क्रिएट कीजिए, उसके अंदर आपको कितनी रॉ चाहिए आप उसमें डिफाइन कर सकते हैं। जैसे फर्स्ट एक रॉ, सेकंड एक रॉ, थर्ड एक रॉ, इस तरह से बना सकते हैं। जितने कॉलम चाहिए जितने मर्जी आप डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट, सेकंड, क्लिक दबा के रखेंगे माउस का और उसको क्लिक करते जाएँगे। तो इस तरह से हम कॉलम डिवाइड कर सकते हैं। तो ये तो है हमारा insert table and draw table और बाय डिफॉल्ट कैसे बनता है। अब इसके बाद इस पर लाइंस का जो आप पैटर्न देख रहे हैं, आप चाहते हैं इसकी थिकनेस चाहिए तो उसके लिए आपको यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन दे रखा है, राइट हैंड साइड पे कॉर्नर पे बना हुआ है कि हाफ एंड पॉइंट्स का इसमें लाइन आ रही है। आप जितनी मर्जी इसकी थिकनेस बढ़ा सकते हैं। जैसे आपने ये लिया, आपने इस पर क्लिक कर देंगे तो लाइन की थिकनेस भी चेंज हो जाएगी। ये देखिए, कलर करना चाहते हैं ब्लैक कलर के दूसरे कलर लेना चाहते हैं तो क्लिक करेंगे, आप कोई भी कलर यहाँ से ले सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने रेड ले लिया तो यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे, वो कलर भी यहाँ पे डिफाइन हो जाएगा। अगर आपको कोई लाइन एक्स्ट्रा आ गई है, आपको नहीं चाहिए रॉ या कॉलम नहीं चाहिए, तो आप इरेजर के थ्रू इरेज भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इरेज कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। जो भी आप जिस पे क्लिक करेंगे वो इरेज होती जाएंगी, चाहे वो रॉ हो चाहे वो कॉलम हो।
सो फ्रेंड्स, देखा आपने Table कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए Word में। फ्रेंड्स, अगर आप Word कर रहे हैं और आपको Table के बारे में जानकारी नहीं है तो Word आपका अधूरा रह सकता है, क्योंकि कुछ ऑप्शन ऐसे आते हैं जिनको आपको Table के अंदर बना के काम करना पड़ता है। तो बस आपको ये नॉलेज आपके लिए बहुत है, क्योंकि आपको Table किस तरह बनाना है, किस तरह उसकी रॉ एंड कॉलम्स को क्रिएट करना है, ये सब आपको इसमें पता चल जाएगा। तो बने रहे मेरे चैनल के साथ और देखते रहे मेरे चैनल को Dream World को। Thank you.